तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो इसमें बिसिकली कहा जा रहा है कि एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर मनाया गया है जो की कनेक्ट है एसी मेन सोर्स 220 बोल्ट और टू ऑपरेट एलेवन बोल्ट और देखो इस्टेप डाउन है तो 220 बोल्ट लगाया थे तो इलेवन बोल्ट मिला बोल्टेज कम हो गया और एक लैंप लगा इगनोर देपाउर लॉस मतलब आईडियल ट्रांसफार्मर मिला वाट इस करेंट इन ही, देखो सबसे पहले अगर मैं सक्षण को शॉप करता हूं तो मैं स्ट्रैप डाउन ट्रांसफार्मर मनाता हूं स्ट्रैप डाुंत ट्रांसफार्मर होते हैे जिसमें नमबर आप टॉंस जो है इधर कम होता है ठीक ऐन और यहां पर एक बलव लाओ, ठीक नया ये एक बल पर आपरेट हो रहा है और इधर जो आउड पुट मिला उ exhale वे यह moist और मिला हुच 11 वाट का जो लैम्प है उसको अपरेट हो रहा है तो हीज लिक अपैस में प्राइमरी मेंा ऑपनाOS कितनी करेंट यहां से flow हो गी इस में कितनी करेंट होगी ठीक हैं तो कहता है कि इस इंज आइडियल घ्रांसपार्मरिज पैरे इस ट्रांसपार्मर आञें कि वह क्रोगर और भैए मद्हाई पा सुप और इन गए इंपर उतना पावर आउटपूट आओगा मतलब पावर इन फर्स्ट पावर इन सेकेंड के बराबर होगा तो पावर इस उकल तू होता है करेंट इन सेकेंड बोल्टेज इन सेकेंड और पावर यहां से टू तो यहां से करेंट इन प्राइमरी हो जाएगा पावर इन टू डिवाइड़ वह बोल्टेज नटू पावर इंटू यहां से दिया हुआ है Grand और यहां से बोल्टेज दिया है 220 पॉल्ट प्राइमरी में तो इसको जब सॉल्व करोगे हां से तो यहां से यह कट जाएगा है हां यहां से कट जाएगा टू टाइमस तू टाइमस आज कट जाएगा तो टू वाइट टेन मतलब यहां जाता है जिरो पॉइंट वन एंपियर इसमें करेंट फ्लो होगी ठीक ना इस वाले करिन मतलब जिरो पॉइंट टू मतलब यहां से सेकेंड ऑप्सन सही हो जाता है थेंक यू